हेलो एवरीवन, वेलकम टू। फिर आप लोग के लिए MATHS का REVISION क्लास लेके आई हूँ, जिससे कि आपको एग्ज़ाम में हेल्प होगा। तो आज हम लोग फिर से कुछ क्वेश्चंस करेंगे। उन क्वेश्चन से पहले हम लोग उस जिस टॉपिक से ये क्वेश्चंस है उस टॉपिक के बारे में जानेंगे। तो आज का टॉपिक है हम लोग का निर्देशांक ज्यामिति। ठीक है, निर्देशांक ज्यामिति में आता क्या है, एक एक्स अक्ष होता है और वाई अक्ष होता है। एक्स अक्ष जो होता है वो हमारा क्षैतिज रेखा होता है और वाई अक्ष जो होता है वो हमारा ऊर्ध्वाधर रेखा होता है। ठीक है, और ये दोनों जिस तल पे होते हैं उसे हम लोग कार्तीय तल कहते हैं। ठीक है, ये दोनों जिस तल पे होते हैं उसे हम लोग कार्तीय तल कहते हैं। चलिए देखते हैं। ये हो गया हमारा एक्स अक्ष, ये हो गया वाई अक्ष, ठीक है, ये हो गया एक्स डैश अक्ष और ये हो गया वाई डैश अक्ष। और ये दोनों जहाँ पे कट रहे हैं दोनों लाइन, इस कटान बिंदु को हम लोग कहते हैं मूल बिंदु। ठीक है, इसे ओ से डिनोट करते हैं। इसका जो निर्देशांक होता है वो हमेशा क्या होता है, जीरो जीरो। ठीक है, जीरो जीरो क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे जीरो होता है और यहाँ पे वाई एक्सिस भी जीरो होता है। ठीक है, वाई एक्सिस भी जीरो होता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग वन टू थ्री, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन टू थ्री। यहाँ पे एक्स डैश में सब निगेटिव रहेगा। ठीक है, minus one minus two minus three. उसी तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाई डैश में भी सब निगेटिव रहेगा, minus one minus two minus three, इस तरह से। अगर हमने कहे कोई की भुज क्या है तो हम लोग बोलेंगे कि एक्स एक्सिस, एक्स अक्ष जो है वो हमारा भुज है। ठीक है, और कोटि क्या है, तो वाई अक्ष हमारा कोटि है। ठीक है, कोई पॉइंट है, जैसे मान लेते हैं जब ये, ये दोनों लाइन जो काटते हैं तो ये चार भागों में विभाजित हो जाता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, चतुर्थांश कहते हैं। ठीक है, ये हमारा चतुर्थांश पहला, ये दूसरा चतुर्थांश, ये तीसरा चतुर्थांश और ये चौथा चतुर्थांश। इसमें क्या होता है, इसमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों होते हैं पॉजिटिव। ठीक है, और इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है हमारा एक्स एक्सिस निगेटिव होता है और वाई एक्सिस क्या होता है, वाई एक्सिस होता है पॉजिटिव। थर्ड चतुर्थांश में क्या होता है, दोनों निगेटिव होते हैं, एक्स एक्सिस भी और वाई एक्सिस भी। और फोर्थ चतुर्थांश में क्या होता है, वाई एक्सिस हमारा क्या हो जाता है, निगेटिव होता है और एक्स एक्सिस पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो ये हम लोग जान गए। अब हमसे पूछेगा कि भुज क्या है, तो हम लोग बोलेंगे एक्स एक्सिस ही हमारा भुज है, और कोटि क्या है, तो वाई एक्सिस। कोई क्वेश्चंस है कि एक पॉइंट है जिसे कि आपको दर्शाना है, जिसका निर्देशांक है थ्री और टू, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव है, यानी कि हमारा किसमें होगा, पहली चतुर्थांश में। तो यहाँ से थ्री एक्स एक्सिस पे है थ्री, तो थ्री यहाँ पे गया, और वाई एक्सिस पे कितना है टू, तो यहाँ से एक लाइन करेंगे, तो ये जो पॉइंट हुआ मेरा वो हो गया ए, थ्री और टू। तो इसमें भुज क्या हो गया, एक्स एक्सिस पे क्या है थ्री एकक है, तो भुज हमारा हो गया थ्री, ठीक है। और वाई कोटि क्या हो गया, वाई एक्सिस पे क्या है टू एकक, तो हमारा कोटि हो जाएगा टू। भुज और कोटि, चतुर्थांश, ये सब आप लोग को समझ में आ गया होगा, क्षैतिज रेखा। अब चलिए अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। ये जो हमारा अगर हमसे पूछ दे कि एसांक क्या हुआ, तो क्या बोलेंगे, एक का जो यहाँ पे जो ए पॉइंट है वहाँ पे एक्स एक्सिस पे क्या है थ्री है, और वाई एक्सिस पे क्या है टू है, तो इसका निर्देशांक क्या हो जाएगा थ्री और टू, ठीक है। अब चलिए अब क्वेश्चंस करते हैं हम लोग, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन, बिंदु एल का निर्देशांक क्या है। अब हम लोग इस ग्राफ में देखेंगे कि बिंदु एल कहाँ पे है, तो बिंदु एल यहाँ पे है, ठीक है। तो बिंदु एल का निर्देशांक पूछ रहा है, तो x axis, x dash axis पे क्या है, क्योंकि ये इधर ही एक्स डैश और वाई डैश एक्सिस पे है, ठीक है, ये तीसरे चतुर्थांश में है, तो हम लोग एक्स डैश पे देखेंगे, पहले एक्स डैश को लिखेंगे फिर वाई डैश को लिखेंगे। तो एक्स डैश एक्सिस पे क्या है भाई, तो माइनस फाइव है, तो हम लोग का क्या हो गया माइनस फाइव, और वाई डैश पे क्या है माइनस फोर, ठीक है। तो हम लोग का निर्देशांक बिंदु एल का क्या हो गया माइनस फाइव और माइनस फोर, तो option number C. Next question क्या है, बिंदु एस की कोटि क्या है। बिंदु एस की कोटि पूछा है, तो एस का पहले हम लोग निर्देशांक निकाल लेते हैं। निर्देशांक क्या हो जाएगा, थ्री, थ्री है एक्स एक्सिस पे और माइनस फोर है वाई एक्सिस पे। बिंदु एस का निर्देशांक हो गया थ्री और माइनस फोर, तो थ्री क्या हो गया हमारा भुज हो गया, और माइनस फोर क्या हो गया कोटि, तो बिंदु एस का कोटि क्या होगा माइनस फोर, ठीक है, option number B. Next question देखते हैं क्या है, बिंदु बी की भुज क्या है, ठीक है। अब हम लोग आकृति में देखते हैं कि बिंदु बी कहाँ पे है, तो बिंदु बी हमारा यहाँ पे है, बिंदु बी हमारा यहाँ पे है। अब इसका भुज क्या होगा? तो भुज तो ऐसे डायरेक्ट भी निकल जाएगा, लेकिन आसानी के लिए हम लोग पहले निर्देशांक इसका लिखेंगे। तो बिंदु बी का निर्देशांक क्या हो जाएगा? फोर और थ्री। तो इसका भुज क्या हो जाएगा? एक्स एक्सिस पे क्या है? फोर है, तो इसका भुज हो जाएगा फोर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी, बिंदु बी की भुज फोर, यानी ऑप्शन नंबर डी। अब क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? निर्देशांक थ्री और माइनस फोर द्वारा पहचाना गया बिंदु। अब यहाँ पे निर्देशांक दिया हुआ है और हमें बिंदु पहचानना है। ठीक है, आकृति देखेंगे। निर्देशांक दिया हुआ था थ्री और माइनस फोर, तो एक्स एक्सिस पे थ्री कहाँ पे है? थ्री ये रहा हमारा, और माइनस फोर वाई यहाँ पे है, तो यानी कि इसका जो हो गया निर्देशांक वो हो जाएगा थ्री माइनस फोर। तो बिंदु कौन सा हुआ हमारा? एस। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, एस। कार्तीय तल में क्षैतिज रेखा को क्या कहते हैं? अभी मैं बताई थी क्षैतिज रेखा किसे बोलते हैं? एक्स अक्ष को, और ऊर्ध्वाधर रेखा किसे बोलते हैं? वाई अक्ष अक्ष को। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, एक्स अक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मूल बिंदु का निर्देशांक क्या है? मूल बिंदु क्या था हम लोग का? ओरिजिन के पास होता है। ठीक है, तो मूल बिंदु का निर्देशांक हमेशा क्या होता है? जीरो जीरो। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फिर से आकृति देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब क्या पूछा है? बिंदु बी का निर्देशांक क्या है? तो अब हम लोग देखेंगे कि बिंदु बी कहाँ पे है और उसका निर्देशांक क्या है। तो यहाँ पे है बिंदु बी। अब इसका निर्देशांक हम लोग नोट करते हैं। X x x dash axis पे क्या है? माइनस फाइव, और वाई पर वाई एक्सिस पे क्या है? टू। ठीक है, तो इसका निर्देशांक हो जाएगा माइनस फाइव और two, option number C. Next question क्या है? निर्देशांक माइनस थ्री माइनस फाइव द्वारा पहचाना गया बिंदु। अब यहाँ पे निर्देशांक दे दिया है और हमें बिंदु पहचानना है कि वो कौन सा बिंदु है। तो निर्देशांक क्या दिया हुआ है? माइनस थ्री और माइनस फाइव, यानी minus three x dash axis पे होगा और minus five y dash axis पे। तो अब हम लोग देखते हैं कहाँ पे है माइनस थ्री और माइनस फाइव। तो ये रहा, ये माइनस थ्री और माइनस फाइव, यानी कि बिंदु ई का निर्देशांक है माइनस फाइव, माइनस थ्री और माइनस फाइव। तो इसका क्या हो जाएगा answer? Option number B. Next क्या है? डी का भुज क्या है? तो डी का भुज क्या है तो आकृति देख के पता चलेगा। अब बिंदु डी कहाँ पे है?
बिंदु डी यहाँ पे है। अब इसका भुज पूछा है, भुज मतलब कि एक्स एक्सिस वाला। पहले इसका हम लोग निर्देशांक लिख लेते हैं, तो निर्देशांक क्या हो जाएगा, सिक्स और टू, तो भुज क्या हो जाएगा, सिक्स। ठीक है, तो डी का भुज क्या होगा, सिक्स, यानी ऑप्शन नंबर ए। अब पूछा है बिंदु एच की कोटि क्या है, बिंदु एच की कोटि क्या है। अब बिंदु एच कहाँ पे है, देखते हैं हम लोग बिंदु एच कहाँ पे, बिंदु एच यहाँ पे है। अब इसका निर्देशांक पहले लिख लेते हैं क्या होगा, तो इसका निर्देशांक होगा माइनस फाइव और माइनस थ्री, तो इसकी कोटि क्या हो जाएगी, माइनस थ्री, क्योंकि माइनस फाइव तो भुज हो गई, ठीक है, तो माइनस थ्री इसकी कोटि हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्या है, बिंदु एम का निर्देशांक कहाँ है, क्या है, तो अब हम लोग बिंदु एम देखेंगे कि कहाँ पे है। बिंदु एम यहाँ पे है, ठीक है, बिंदु एम यहाँ पे है, तो इसका निर्देशांक क्या होगा, माइनस थ्री और वाई एक्सिस पे क्या होगा, ज़ीरो, तो यहाँ पे माइनस थ्री और ज़ीरो, ठीक है, तो बिंदु एम का निर्देशांक क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एंड ज़ीरो, यानी option number B. Next question देखते हैं, एक्स अक्ष और वाई अक्ष के कटान बिंदु को क्या कहते हैं। तो जो हमारा एक्स अक्ष, ये हमारा एक्स अक्ष हो गया, ये हमारा वाई अक्ष हो गया, ये दोनों का जो कटान बिंदु है यानी कि ये, इसे हम लोग क्या कहते हैं, मूल बिंदु। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। ठीक है, thank you, thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you.